नमस्कार, gayatrijyotishkendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पर यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी है चंद्र ग्रह से संबंधित। चंद्र ग्रह के बारे में कहा जाता है कि चंद्र ग्रह पल भर में ही व्यक्ति की काया पलट देते हैं, क्योंकि ये तो सभी लोग जानते हैं कि नौ ग्रहों में वो अकेले ऐसे ग्रह हैं जो सबसे कम समय में बदलते हैं, यानी कि सवा दो ढाई दिन के भीतर उनका माना जाता है प्रमाण कि चंद्र ग्रह बदल जाते हैं। लगभग ये समय रहता है, थोड़ा पांच दस मिनट आगे पीछे हो सकता है। तो चंद्रमा मनसो जाता, चंद्रमा मन के स्वामी है और मन एक ऐसी चीज है, अगर मन व्यक्ति का स्थिर है तो व्यक्ति के जीवन में खुशहाली है, सुख संपदा है, सब कुछ है। और यदि मन अस्थिर है तो समझ लो सब कुछ होते हुए भी उसके पास कुछ नहीं है, क्योंकि उस अस्थिर मन है, और चाहिए और चाहिए, यानी कि चैन होगा ही नहीं, व्यक्ति बेचैन होगा। और चंद्रमा ठीक स्थिति में है, चंद्रमा स्थिर स्थिति में है, तो समझ लीजिए कि थोड़ा भी है तो व्यक्ति को सुकून है, उसे उम्मीद होगी कि धीरे धीरे हम आगे को बढ़ेंगे, धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा। और अस्थिर है तो बहुत कुछ होते हुए भी व्यक्ति अस्थिर, और चाहिए और चाहिए, यानी कि ऐसी स्थिति में व्यक्ति का चला भी जाता है। तो हम कहें कि पल भर में ही व्यक्ति की काया पलट देते हैं। ऐसे ग्रह माने गए हैं चंद्र ग्रह। चंद्रमा को माता का कारक भी माना जाता है। चंद्र ग्रह की अच्छी स्थिति माता से पूर्ण सुख व्यक्ति को दिलाती है, जातक को दिलाती है। माता नैनिहाल से भी व्यक्ति को, अ, कुछ न कुछ अवश्य प्राप्त होता है, एक सहयोग प्राप्त होता है। और चंद्र ग्रह एक ऐसे ग्रह है, अगर चंद्र ग्रह सही स्थिति में है तो आपके पास धन हमेशा बना रहेगा, किसी न किसी तरीके से कभी जीवन में धन के लिए हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। जहां तक होगा चंद्र ग्रह के ऐसा ही रहेगा, यानी कि देने वाला ही व्यक्ति बनेगा, क्योंकि मन व्यक्ति का बिल्कुल साफ रहेगा, दूसरे की मदद वाला व्यक्ति रहेगा। तो इतना महत्वपूर्ण चंद्र ग्रह को माना गया है ज्योतिष शास्त्र में, क्योंकि अगर मन स्थिर है तो व्यक्ति के लिए सब कुछ ठीक है, बड़े से बड़े कष्ट को भी व्यक्ति बड़े आराम से निकाल देता है, यानी कि उसका हल ढूंढ निकालता है चंद्रमा के कारण। अगर चंद्रमा अस्थिर है, छोटी सी परेशानी में हाय तौबा हाय तौबा, व्यक्ति बिल्कुल टेंशन ले लेगा, मन विचलित होगा, इधर भागेगा उधर भागेगा, कई प्रकार की चीजें चंद्रमा के साथ रहती है। तो आज हम आप लोगों के लिए चंद्र ग्रह को प्रसन्न करने हेतु या चंद्र ग्रह की पीड़ा को हमेशा के लिए समाप्त करने हेतु, और सबसे महत्वपूर्ण बात, चंद्र ग्रह यदि आपकी भाग्य में रुकावट पैदा कर रहे हैं और विशेष तौर पर धन प्राप्ति आदि के लिए जो चलायमान है इस कलयुग में, बिना धन के व्यक्ति का चलना आगे को बढ़ना अत्यंत कठिन है, तो वो समस्या को दूर करने के लिए तीन ऐसे उपाय लेकर आए हैं जो अत्यंत सरल हैं और कोई भी व्यक्ति इन्हें कर सकता है। वैसे तो जिस शास्त्र से हम इनको ला रहे हैं उनतीस उपाय बताए गए हैं, लेकिन उनतीस उपायों में अत्यंत कठिन भी उपाय है, कुछ सरल भी हैं, सरल का अर्थ है कि कुछ चीजें उपलब्ध नहीं होंगी कहीं पर को, कहीं पर को होंगी। तो तीन ऐसे उपाय इसमें से हम छांट के लाए हैं जो कि हर कोई व्यक्ति कर सकता है, और व्यक्ति यदि इन्हें करे तो ये मान के चलिए कि 27 दिन के भीतर ही व्यक्ति को लक्षण दिख जाते हैं और व्यक्ति को आभास हो जाता है कि अब हमें चंद्र ग्रह की कोई पीड़ा नहीं रहेगी और चंद्र ग्रह से हमें कुछ न कुछ अवश्य मिलेगा। क्योंकि चंद्र ग्रह भी देखिए शिव जी के मस्तक पे रहते हैं, जैसे भगवान भोलेनाथ बहुत ही भोले हैं तो चंद्र ग्रह भी बहुत भोले हैं इस स्थिति में जन्म कुंडली में व्यक्ति को देने के लिए। अगर उनके मन में आ गई तो छप्पर फाड़ के दे देंगे, और जहां बिगड़ गए तो ऐसे लपेटेंगे कि व्यक्ति समझ ही नहीं पाएगा कि हो क्या रहा है। व्यक्ति अन्य ग्रहों में ही भटकते रहेगा लेकिन चंद्र ग्रह तक वो नहीं पहुंच पाएगा। चंद्रमा की एक विशेषता ये भी ज्योतिष शास्त्र में बताई गई, अंत में व्यक्ति चंद्र के पास पहुंचता है, ऐसा भी ज्योतिष शास्त्र कहता है। तो चंद्र ग्रह को हमेशा अपने अनुकूल बनाए रखना चाहिए। यदि हमें लगता है कि हमारी मानसिक स्थिति सही नहीं है, हम थोड़े में गुस्सा कर लेते हैं, मन हमारा हमेशा विचलित रहता है, एकदम से क्रोध कर लेते हैं, तो ये समझ लीजिए कि चंद्र ग्रह के लक्षण है। ब्लड प्रेशर लो हो रहा है, घबराहट रहती है, एकदम से घबरा जाते हैं और शरीर कभी कांपना शुरू हो जाता है, कभी-कभी कंपन भी व्यक्ति के अंदर शुरू हो जाती है। कोई बड़ा आदमी आ गया अपने से बड़ा, और या कोई बॉस हाउस है, वहां पर कोई आदमी को क्या होता है, घबराहट हो जाती है, हाथ पांव कांपने लगते हैं, या किसी मंच में व्यक्ति को बुला दिया और व्यक्ति बोल नहीं पा रहा है, बिल्कुल घबरा जा रहा है, तो समझ लीजिए कि चंद्र ग्रह की स्थिति कहीं ना कहीं कमजोर है। और जन्म कुंडली में यदि चंद्रमा नीचस्थ हैं, वृश्चिक राशि के हैं, rahuketu के साथ ग्रहण दोष में युक्त हैं या शनि के साथ विष योग में युक्त है, तो समझ लीजिए अवश्य ही चंद्र ग्रह आपको पीड़ा देंगे। भले निकट भविष्य में, वर्तमान में आपको नहीं मिल रही है, लेकिन देर सवेर दूर दरस अवश्य ही वह पीड़ा आपको प्रदान जरूर करेंगे। अगर अभी नहीं कर रहे, अभी कर लेंगे तो थोड़ी देंगे, लेकिन जितनी देर में करेंगे उतनी ज्यादा ये हमें अपने लपेटे में लेंगे ही लेंगे। तो अपनी जन्म कुंडली में चंद्रमा की स्थिति देख लेनी चाहिए, जान लेनी चाहिए कैसी स्थिति में है, तो उपायों को कर लेना चाहिए। तो आज हम आप लोगों के लिए एक तीन जो सरल उपाय हैं जिन्हें कोई भी व्यक्ति कर सकता है। तो ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है पहला उपाय कि रात को सिरहाने पे, जहां पे आप सोते हैं, तकिए के पीछे जगह होती है, वहां पर को विशेष तौर पर चांदी के गिलास में, अगर है तो चांदी का पात्र उस पे या स्टील के गिलास में दूध रख लें, और प्रातः काल उसे बबूल के वृक्ष में या फिर यज्ञ वृक्ष जिन्हें कहा गया है, सात आठ वृक्ष हैं जिनमें से सुलभ मैं आपको बता देता हूं, देवदार है, समी है और एक वृक्ष और है, थोड़ा सा दिमाग से उतर रही है बात, बरगद। यानी कि देवदार, बरगद, समी, इन तीन वृक्षों में आप डाल लें।
रात को सिराने पे दूध रखें, पहले तो चांदी का पात्र आपके पास है तो बहुत बढ़िया, बहुत उत्तम, उस पे रख लीजिए। दूसरा स्टील का गिलास, जो कि लगभग लगभग चांदी से मैच करता हुआ होता है, तो स्टील का गिलास, उसमें दूध रखकर कच्चा दूध रखिए और प्रातःकाल उठने के बाद घर के नजदीक में बबूल का वृक्ष, बरगद का, समी का और तीसरा वृक्ष हमने बताया आपको बरगद, समी और देवदार, इन तीन वृक्षों की जड़ पे आप इन्हें डाल दीजिए। अगर ये वृक्ष नहीं है तो जैसे जो जिससे दूध, रबर प्लांट, जिससे दूध निकलता है, रबर प्लांट के पत्ते को तोड़ते हैं तो अवश्य ही उससे दूधनुमा पदार्थ निकलता है, तो उसकी जड़ में भी इसे डाला जा सकता है। ऐसा कुछ ना हो, कोई जल के नजदीक पे रह रहे हैं तो जल में विसर्जित कर दीजिए, पवित्र होता है जल, बहते हुए जल में आप इसे विसर्जित कर दीजिए। दूसरा उपाय बताया गया है, ये भी अत्यंत सरल है। रजत पात्र में हमेशा ही जल पीजिए। रजत पात्र चांदी को कहा गया है, चांदी के पात्र में हमेशा ही जल पीजिए। घर से बाहर भी जा रहे हैं तो बर्तन कोई भी हो, रजत पात्र यानी कि चांदी के बर्तन में जल भरकर उसमें डालिए और उसका ही सेवन करिए। सुबह शाम घर में है तो कोशिश करिए कि उसी से जल आप ग्रहण करें। ये इतना जबरदस्त ये दो उपाय है कि यदि आप इन दो उपायों को में से एक भी कर लेते हैं, तीसरा उपाय भी आपको बता रहे हैं, इन दो में से एक भी उपाय कर लेते हैं तो चंद्र ग्रह की पीड़ा 27 दिन के भीतर आपको समझ लीजिए कि आपको खुद लक्षण दिख जाएंगे। ज्यादा हम क्या बोले, लेकिन जो पानी पिएंगे कंटिन्यू बस उसी में पीना है। घर से बाहर जा रहे हैं अपनी बोतल लेके जाइए, रजत पात्र से भरकर लेके जाइए और उसी का सेवन करिए। घर में रहते हैं तो उसी का आप सेवन करिए। दूसरा तीसरा बताया गया है कि चांदी के पात्र में ही, कोई चांदी का पात्र ले लीजिए, उसमें कुछ चावल और उस, उस दूध में भिगो दीजिए। यानी कि चांदी के पात्र में चावल, साबुत चावल, टूटे हुए चावल ना हो तो ज्यादा बेहतर रहता है। उपाय में ये इसकी बड़ी महत्वता है कि टूटे चावल नहीं होने चाहिए। साबुत चावल जैसे बासमती होते हैं, सीधे होते हैं ना, टूटे हुए चावल ना नहीं होने चाहिए, भले कोई भी चावल हो, टूटे हुए ना हो, कोशिश इतने करिए। तो उनको आप किसी चांदी के पात्र में डालकर उसमें दूध डालकर भिगो दीजिए। ये उपाय सोमवार के दिन करें तो सबसे ज्यादा बेहतर है। प्रतिदिन भी कर सकते हैं, जिसको लगता है कि हमें प्रतिदिन करना चाहिए। कब से करना चाहिए तो सोमवार ही चंद्रमा का वार होता है, तो उसको भिगो दीजिए और प्रातः काल उठकर उसे किसी गौ माता को, विशेष तौर पर सफेद गौ माता मिले तो उनको खिला दीजिए, तो गौ माता को। अगर ऐसा नहीं होता है तो आप इसे बहते हुए जल में भी विसर्जित कर सकते हैं, नहीं तो जरूर गौ माता को खिलाइए। गौ माता सब जगह सुलभ होती है, ऐसा नहीं कि आप लोग फ्लैट में भी रहते हैं तो नजदीक में कहीं पे गौ माता है उसके लिए रख दीजिए। ऐसा कुछ नहीं मिलता है तो किसी वीरान स्थान पर पक्षी भी होते हैं, पक्षियों में भी सफेद रंग होता है, तो पक्षियों के लिए उस चावल को रख दीजिए। लेकिन करिए, रात्रि को चांदी के पात्र में चावल दूध में भिगो दीजिए और प्रातःकाल मतलब उसको गौ माता को खिला दीजिए। तो बहुत ही सरल उपाय हैं और कोई भी व्यक्ति न करे तो 27 दिन के भीतर अवश्य ही उसे चमत्कारिक परिणाम प्राप्त होंगे, क्योंकि ये सिद्ध उपाय हैं। 29 उपाय में तो इसमें कई मंत्रों का जाप भी है और कई शिव जी से संबंधित उपाय हैं जिन्हें हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये जो तीन उपाय, इसके साथ साथ ही एक उपाय यहाँ पर यह भी है कि सर्वेश्वर महादेव का नियमित ध्यान किया जाए। ओम सर्वेश्वर महादेवाय नमः, ओम सर्वेश्वर महादेवाय नमः, ओम सर्वेश्वर महादेवाय नमः, इसका भी ध्यान करिए, क्योंकि ये सबसे पुराना शिवलिंग माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि यदि इस सर्वेश्वर महादेव का ध्यान किया जाए तो व्यक्ति की बड़ी से बड़ी मनोकामना भी पूर्ण हो जाती है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण यह तीन उपाय हैं। पहला उपाय, रात को सिराने पे आप तक तो अपने दूध रखिए चांदी के पात्र में, प्रातःकाल उसे बबूल के वृक्ष या यज्ञ वृक्ष जिन्हें कहा गया है, देवदार है, बरगद है, समी है, इनके जड़ पे इसे डाल दीजिए। अन्यथा अब ये भी प्राप्त नहीं हो रहा है तो रबर प्लांट जिससे दूध नुमा वो निकलता है उस पे डाल दीजिए। दूसरा उपाय कि रजत पात्र में जल पीजिए। रजत पात्र यानी कि चांदी का पात्र, उससे ही जल का सेवन करिए। घर से बाहर जाते हैं, कहीं भी जाते हैं तो बस रजत पात्र से जल भरकर लेके जाइए, ताकि रजत का जल हो गया हो, यानी कि चांदी का जल हो गया, उसका नियमित सेवन करिए। तीसरा, आप चांदी के पात्र में साबुत चावल में को दूध में भिगोइए, रात्रि को भिगोइए, और चाहे तो इसको भी आप अपने सिराने तकिए के पास रख सकते हैं। वैसे जगह तो नहीं बताई गई है कि कहां पर रखना है, लेकिन हम ये कहेंगे कि इसको भी अपने तकिए के पीछे, जहां सिराना है उसके पीछे जगह होती है तो वहां अगल बगल रख दीजिए और प्रातःकाल सफेद गौ माता को खिला दीजिए, अन्यथा बहते हुए जल में चढ़ा दीजिए, या फिर किसी ऐसे स्थान पर जहां पर पक्षी आदि आते हैं उनके लिए छोड़ दीजिए, वो अपने आप खाएंगे। नियमित करें तो बहुत बढ़िया है इस उपाय को, अन्यथा जैसे पहला उपाय है नियमित करें तो बहुत बढ़िया है, नहीं तो सोमवार सोमवार तो अवश्य करना चाहिए। और सोमवार सोमवार करेंगे तो 27 सोमवार से पहले चमत्कारिक प्रतिफल मिलेगा। नियमित अगर रोज कर रहे हैं तो 27 दिन के भीतर ही आपको लक्षण देखने में आएंगे। और चौथा, सर्वेश्वर महादेव का ध्यान करें। सर्वेश्वर महादेव का नियमित ध्यान करें, हो सके तो एक माला, तीन माला, पांच माला, सात माला इसका जाप है। ओम सर्वेश्वर महादेवाय नमः, ओम सर्वेश्वर महादेवाय नमः। आप इसके लिए कहा गया है कि इसी में कि बड़ी से बड़ी मनोकामना, बड़े से बड़ा कष्ट दूर होता है, बड़ी से बड़ी मनोकामना व्यक्ति की पूर्ण होती है। और इस जो ये है कि नवग्रह शांति प्लस धन प्राप्ति भाग्योदय के उपाय है ये ना। कोई भी कार्य अगर आपका नहीं बन रहा है तो वो कार्यों को बनाने वाला है, सिर्फ ग्रहों से संबंधित है। यदि चंद्र ग्रह आड़े आ रहे हैं तो ये उपाय आपके लिए रामबाण औषधि से कम नहीं है। सिर्फ करके देखिए, देखो मरेंगे तो स्वर्ग दिखेगा, करेंगे तो प्रतिफल दिखेगा। हम तो यही कहते हैं। हमारे पास इतनी कुंडली एनालाइज के लिए लोग फोन करते हैं, हम कुंडली देखते हैं तो हम उनसे यही कहते हैं, देखो हम आप हमें तब दिखाइए जब आप उपाय कर सकते हैं, ये नहीं कि एक कान से सुना दूसरे से निकाला। अरे होगा यार, वो पहले तो उस समय तो जोश रहता है, उसमें तो तुरंत एक वाइब्रेट हो जाते हैं कि हाँ हम करेंगे, लेकिन दूसरे दिन तीसरे दिन हम नीरस हो जाते हैं। एक दो दिन करते हैं यार कुछ नहीं हो रहा। अरे एक दो दिन से तो हेल्थ भी नहीं बनती। अगर किसी आदमी को हेल्थ बनानी है तो चार पांच छह महीने उसको खूब खाना पड़ेगा, नियमित तौर पे अच्छी एक्सरसाइज आदि करनी पड़ेगी, तो अपने आप शरीर दिखेगा। अब एक ही दिन हम दबा के खा लेंगे तो उससे थोड़ी हेल्थ बनती है। दो तीन दिन दबा के खा लिया नहीं हमारी हेल्थ बनेगी, उससे तो तबियत जो ज्यादा खराब हो सकती है, क्योंकि छोड़ जो देंगे तो, तो इसलिए उपाय को बीच में छोड़ना भी नहीं है। तो अपना पहले अपने मन को एकाग्रचित्त कर लेना है और पहले प्री प्लान बना लेना है कि हम किस तरीके से करेंगे, या तो डेली के डेली या सोमवार टू सोमवार। पहले तो ये सोच लेना है कि हमें, हम करें तो फिर अंत तक करें, नहीं तो करें ही नहीं। इससे बढ़िया तो करो ही नहीं, किसी को चीज को छेड़ो नहीं, क्योंकि छेड़ने में ऐसा है कि ये लोग तो ग्रह हैं, ग्रहों के उपाय हैं, हो सकता है कि कहीं उल्टी पीड़ा ना हो जाए। तो इसलिए हम बताते हैं लोगों को, यहां पर आप लोगों को ही बता रहे हैं कि करो तो फिर जड़ तक करो, नहीं तो फिर करो ही मत, बस हो गया, ठीक है, सुन लिया, समझ लिया। जिस दिन अपने अंदर हिम्मत होगी, जिस दिन हमारी सोच बन जाएगी हाँ अब करना ही करना है, तो उस दिन से करिए। व्यक्ति वही करेंगे जो इस पीड़ा से ग्रस्त होंगे। और हम तो कहते हैं कि चंद्र ग्रह की पीड़ा हर व्यक्ति में कहीं ना कहीं रहती रहती है, क्योंकि मन विचलित हमेशा व्यक्ति का रहता है। मानसिक परेशानियां, डिप्रेशन, पागलपंती, ये सब चंद्र ग्रह से संबंधित है। शरीर में पिंपल्स, त्वचा संबंधित रोग, शरीर का, का, का वाइब्रेट होना, जैसे बिल्कुल कांपना शरीर का ना, घबरा जाना बहुत जल्दी, ये सब चंद्र ग्रह से संबंधित लक्षण है। और भी बहुत बड़े लक्षण है। फिर वही बात होती है, फिर आप इससे नीचे कमेंट में क्या लिखते हैं, जो उपाय है फाइव पॉइंट इतने से शुरू है, लेकिन आगे पीछे की बातें भी तो उससे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर कोई व्यक्ति समझे तो होने के लिए तो इस एपिसोड को हम आधा एक घंटा तक भी खींच सकते हैं। थोड़ा बहुत कहीं हमें नीचे से देखना पड़ेगा, कभी कभी आजकल मिस्टेक हो जाए, दिन भर काम करते हैं हम लोग, क्या कहते हैं कुंडली एनालाइज, तो थोड़ा कहीं पर एक आध शब्द दिमाग से थक भी जाते हैं, तो और ये जानकारी भी देनी पड़ती है। रात्रि को हम एपिसोड बनाते हैं, तो क्योंकि अब डेली का ये नियमित हमने बना रखा है, तो थोड़ा सा दिमाग से आजकल उतरने लग गई है। कोई कई काम हमारे रहते हैं, साथ में वेबसाइट का काम है और डेली लोगों का कुंडली एनालाइज है, उसके लिए तो पूरा दिमाग खाली करना पड़ता है, तो इसलिए कभी कभी दिमाग से बातें उतर जाती हैं। तो लेकिन जानकारी जो हमारी रहेगी बिल्कुल सौ नहीं एक सौ एक परसेंट सटीक जानकारी रहती है। बस आपके आजमाने पे बात है, और आपको विश्वास नहीं होता है तो हम भी कहते हैं कि एकदम से विश्वास नहीं करना चाहिए। इसीलिए तो हमारे पुराने सोलह सौ एपिसोड है, दो हज़ार अठारह से चल रहे हैं। हाँ, कभी गैप रहा होगा, बिल्कुल कभी हमारा भी स्वास्थ्य पानी थोड़ा खराब हो जाता है, भारी कार्य होते हैं, पहाड़ की जिंदगी है, लाइफस्टाइल यहाँ पर को बहुत कठिन है, तो कभी-कभी समय अभाव के कारण हम नहीं भी ला पाए बीच में, लेकिन तब भी हमारे चैनल पे सोलह सौ एपिसोड है। आप उनको देखिए, उनके कमेंट बॉक्स में जाइए, लोगों ने वो आजमाए हैं, एक आदमी ने नहीं हजारों लोगों ने आजमाए हैं और बोला है, लिखा है कि उपाय अत्यंत चमत्कारी हैं, करके देखिए। अगले लोगों के लिए तक लिखा है। मैंने कई उपायों में इसमें पे मैं रिप्लाई दे रहा हूं, क्योंकि इसमें पे थोड़ा सा समय हो रहा है तो लोगों को हम रिप्लाई दे रहे हैं, तो उसमें देख रहे हैं बड़ी खुशी होती है। वो अगले लोगों के लिए भी लिख रहे हैं कि आप लोग भी आजमाइए। कई एपि, इस पे एपिसोड के कमेंट पे तो हमने पिन तक किया है। पिन का अर्थ होता है कि सबसे पहले वही कमेंट आपको देखेगा। आप देखिए ना, हम अब तो कहते कहते अपनी तो हर कोई तारीफ करता है, अपनी वस्तु की तो हर कोई व्यक्ति तारीफ करेगा ना, लेकिन तारीफ उसी चीज की होती है जो तारीफ के लायक होता है। तो ये उपाय कोई भी हो ज्योतिष शास्त्र के, वो भले हमारे हों, अदरवाइज अन्य चैनल गुरुजी लोगों के हों, शास्त्र सम्मत हैं तो समझ लीजिए कि वो चमत्कारी है, रामबाण औषधि है वो इस कलयुग में हम लोगों के लिए। बस बात है हमारे आजमाने की, जहां हमने आजमाया, उन उपायों को समय दिया, तो समझ लीजिए हम बड़ी से बड़ी पीड़ा में आसानी से निकल सकते हैं और हम जो जिन चीजों को चाहते हैं उन चीजों को अपनी ओर खींच सकते हैं और कुछ समय बाद वो चीजें हमारे पास होती है। इसमें किसी प्रकार की कोई अतिशयोक्ति नहीं, किसी प्रकार का कोई संशय नहीं। तो बात करते करते फिर हर एपिसोड में कह रहे हैं कि बहुत लंबी चले जाएगी, तो फिलहाल आप लोगों को ये जानकारी कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। जानकारी पसंद आए तो जरूर आगे बढ़ाकर आप इसे शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से हमेशा आग्रह रहता है gayatri jyotish kendra के साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य ही दबाएं। देखिए बेल आइकन एक ऐसी चीज है, हम बार-बार कहते हैं, इसे यदि आप प्रेस करते हैं सब्सक्राइब के साथ तो जो भी जानकारी यहां से हमारी प्रसारित होगी सीधे आप लोगों तक पहुंचती है। भले ही करंट में, वर्तमान में हम उसका कोई लाभ नहीं ले रहे हैं, लेकिन निकट भविष्य में वो ही जानकारी कौन जाने कब किससे मतलब पड़ जाए, कब वो जानकारी हमारे काम आ जाए। तो इसीलिए हमेशा संज्ञान में रखनी चाहिए। संज्ञान मस्तिष्क में अगर हम रखते तो भूल जाते हैं। देखिए अभी तो जानकारी अभी एक दो शब्दों के लिए मुझे भी नीचे पे देखना पड़ा, तो इसलिए कभी भी जानकारी को नोट कर लीजिए, एक डायरी बना लीजिए ज्योतिष शास्त्र से संबंधित, सूर्य ग्रह उपाय, चंद्र ग्रह उपाय, सूर्य ग्रह से संबंधित कोई विशेष जानकारी आपको हमारी नहीं किसी भी ज्योतिषी की अच्छी लगती है, नोट कर लीजिए उसको, कभी पलटाइए उसको, महीने दो महीने में पलटाइए। देखो भगवान का नाम को उसमें ये सब भगवान का नाम है, भगवान का नाम कभी जाया नहीं जाता। बुरे वक्त में हे राम हे भगवान कहते हैं हम लोग, तो बुरे वक्त में यही चीजें हमारे काम आती है। धन भी काम नहीं आता है, मनुष्य भी काम नहीं आता है। मैंने देखा हुआ है, आज बयालीस तैतालीस साल की उम्र में हमने बचपन से लेके आज तक इतना समय बिताया है, हमने हर आदमी को परखा हुआ है। धन भी समय समय पे काम नहीं आता। हम जंगल में रह रहे हैं और कहाँ भागना पड़ता है, तो ये सारी चीजें हम देख चुके हैं, लोगों से भी सुन चुके हैं, तो इसलिए लेकिन ये चीज अवश्य काम आती है। लास्ट में क्या होता है, अंधेरे में व्यक्ति फंस गया है तो क्या कहेगा वो, हे भगवान हे भगवान मेरे को मार्ग दो, मेरे को सहारा दो। जंगल में फंस गया, शेरों की आवाज आ रही है, तो क्या कहेगा उसमें पे, हे माता हे पिता नहीं कहता है, हे राम हे भगवान मुझे बचा लो, मुझे मार्ग दिखा लो, रक्षा करो मेरी। तो ये चीज है। तो ये सारी ग्रह जो है ये सब भगवान के रूप हैं, उनके ही प्रतीक है। तो हमेशा इनसे, इनसे, अ, संबंधित जानकारी हमारे पास होनी चाहिए और हमेशा इनका हमें, हमें सम्मान करना चाहिए, किसी न किसी, भले वो राहु ग्रह है, केतु ग्रह है, शनि ग्रह, कोई भी ग्रह है। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।